हेलो फ्रेंड्स, वाइस वर्सल के एपिसोड 4 के पार्ट 1 में आपका स्वागत है, तो इस एपिसोड में दिखाया जाता हैगी तो यहाँ पर तुन होता है वो एक नाम बताता है कि हम लोग फराई के बाद में इंडट कर लिंगे जिसले यह हमारा फ्रेंड होता है वे लोग जो जीवन की हर एक उंची और नीची परस्तितियों में जीवन के अंति तक हमारे साथ रहते हैं तो यहां पे टलाए को टुन का जो यह आइडिया हो बहुत जादा पसंद आता है और वो आओ अपसे भी पूचता है क्या उनको यह चीछ पसंद आई तो यहां पे सब लोग जो होते हैं वो इस नाम के लिए मतलब राजी हो जाते हैं सबको अच्छा लगता है तो यहां पे अप बोलता है कि एक्चली मतलब मैं जो है इस फिल्म का एक साइन बनाऊंगा और उसको अपने स्टूडियो के सामने रखूंगा तो यहां पे अप उन लोगों को एक जगह पले जाता है जो आचली किसी बिल्डिंग की टेर्स पे होती है और वो उन लोगों को अपने स्टूडियो बताकर वहां पे वेलकम करता है तो यहां पर उस चीज को देखकर सारे लोग surprise आतने है, ऐसा अब उन से पूंचता है. तो यहां पर जो इСТham को देखकर टलाय कहता है, क्या यह काम करेगा. तो यहां पर टलाय जो होता है script पढ़ रहा होता है, जिसमें male lead होता है female lead को जहां पर confess कर रहा होता है, उसके बाद फिर जगह मतलब खाली होती है, ऐसा यह जो है टलाय पोस्ता है, तो यहां पर उसको अपर बताता है कि actually उसको कोई भी अच्छा सा sentence नहीं आ रहा था, तो इस को जानने के कोशिश करो, तुम्हें मुझे बहुत जादा पसंद करनी के जुरूयत नहीं है, और मतलब तुम बस मेरे लिए अपने दिल को खूला रखो, यह सारे sentence जो होता है, वो मतलब उस blank स्थान के लिए बता रहा होता है tune, यह सारे sentence जो होते है, तो तलाय को बहुत ज तुम्ने यह जो sentence है, तुम्ने जो तुप मैंने बस यह सारे चीज़ कहीते है, तुम नहीं पे पता था है और यहाँ लोग इस चीज को पसंद करेंगे, तुम्ने जो और चुपैर नियमगो का उलंगण कर आ थाए, तो यहाँ पर tune कहता है, कि हम लोग शुल्न foreigner यूण तो हम यहाँ पर यूच कर सकते हैं तो हम यहाँ पर टलाय कहता है कि हाँ ठीक है तुम सही कह रहे हैं तो हम पर टलाय कहता है कि बस यहाँ पर एक छोटी सी और प्रॉब्लम है कि मतलब उस सीजन में जहाँ पर जो लड़का होता है वो लड़की को मना रहा होता है उसे हमें और भी ज़्यादा मतलब energetic हम उसे बना सकते हैं तो यहाँ पर टुन कहता है कि मैंने तुमको बताया था कि मैं रोमांस में बहुत ज़्यादा expert नहीं हूँ तो यहाँ पर टलाया पूंचता है कि क्या तुमने पहले कभी इस तरह कि किसी भी सीन में काम नहीं किया है तो यहाँ पर टुन उसे कहता है कि मतलब यह हमारे सीनर्स के दौरा बनाएगी छोटी मतलब short film type की story type की जो है film है और कहता है कि यह वो सीन है जहाँ पर जो male lead और female lead होते हैं और ठीक है तुम करते रहों करते हैं तो यहाँ पर पर जोाएब यह किस करेंगे लेकिन ऐसा कुछ नहीं होता है तो यह मुझे यहां पर द्ल यहां ऐ बलस्स करनी की ज़रोँ अपर मज़ह रहा होता है फिर भी यू तो यहाँ पे पिर फिर जो टुन होता है उसक्के कंद घाल ज्टाक को समन इसके। इसके हेंड के विए ठुल गूर नगां और बीम मसICयज़ आज pantalla कहीता है तो बना पर नाजिन पर मतलब क्या एसे क्या कूर गूर इसक लगाया तो कैता है क्या मेरे चहर पे या मेरे सर पर सब चुछ लगया है मजे रहा हता है यहांप तुन अपनी हार मान, ब्हक्ते जादे कि होई जाया कね यहांपर इसे प्लीम्हान है तो क्या ज्यादो कुछ जादव धासनिकि, आज होगगा है, लेकिन हांपर जो तलाय होता है, आपने काम में और उचा काम करते हो और यह सुनकर होता है रहे थे तौड़ा सब भर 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 जब तो जब तुन मना करता है तो यह देखो तुम यहां पर बिलश कर रहे हो यहां पर टुन कहता है कि यह बस एक act है और मतलब यह sufficient है और कहता है कि मतलब तुम जो है अपनी script पढ़ते हो ऐसा टलाय को बोलता है और टलाय को script चेन कर खुद पढ़ने लगता है तो टलाय कहता है कि तुम बहुत ज़्यादा cute लगते हो जब तुम इस तरह से blush करते हो तो यहां पर यह लोग आओ और आपको बाय बोलकर चले जाते हैं और फिर यहां पर टलाय को किसी कीता का फोन आता है जो से बताते कि आज उन लोगों का टेस्ट है तो और उसे पुस्ते हो कहा है तो टलाय कहता है कि मैं अपने रास्ते पर हूँ तो यहां पर टलाय जो हता है वो मुझे नहीं हो तो प्रपी जो है कि गेस बहं सबस्वाइक बाइक मेरे गेस भी काई टलाह को मैं अपने इसमिंट जानता हूं इसनल नियुक्ट यहां पे करहा एंग तो यहां पे तुन जो पहुंता है इस लाइब नियुक्ट बहुता है तो तुम आर लिखो अगर मैं चाहते हो कि लेफ्ट मूड़ो तो यहां पर टलाया जो होता है उसकी पीठ पर आर लिखता है तो जो तुन होता है उसको रेटेट करने के लिए कहता है कि यह यहां पर तलाया गुस्टे में कहता है कि यह आर है और उसका घलाया से पकड़ लेत कि जो है जिसकी वाज़े से मुझे चक्कर आ रहे हैं और अब मैं लेटना चाहता हूं तो यहाँ पर टुन उसे बोलता है कि तुम्हें सच में चक्कर आ रहे हैं उसके बाद वी अपने जेब से इन्हेलर निकालता है और उसे जैंक इन्हाइस से Exposed तो टुन उसे कहता है कि यह तुम क्या करा हूं तो यहाँ पर टुन से कहता है कि तुम्हें एक इन्हेलर दे रहा हूं तो यहां पर टलाय गुस्से में कहता है कि इसे इस तरह से मेरी नाग में फसा के तो यहां पर टुन कहता है कि यह एक इनेलर है और तुम्हें मतलब इसे सूंगना चाहिए और कहता है कि मेरे पास ऐसा कुछी भी नहीं है जिसको तुम खा सको इनेलर सुंगने के बाद टलाय कहता है कि अब मुझे बहुत ज्यादा अच्छा फिल हो रहा है तो यहां पर टलाय कहता है कि तुम मुझे राइट मोडने के लिए बोल रहे हो लेकिन हम तो यहां पर पहले से पहुंच शुके हैं तो यहां पे टलाया कहता है कि इसका मतलब R नहीं, राइट नहीं है, इसका मतलब है कि मैं रियली थैंक्फुल हूं तुमारे लिए, तो यहां पे टलाया कहता है कि यह कैसा रहेगा, और वो उसके पीट पे जो है वो L लिखता है, तो यहां पे जो टलाया होता है, वो कहता है चाहिए पूरे दिन वाला एक्जाम मतलब काफी टाइम होला तो यहान पर उसके फ्रेंड कहते हैं कि वह लाइल ड्रस वा लड़का कौन है जो तुम्हें काफी देर से घौर गूर के दिख रहा है तो यहान पर जो तुन होता है वो हाथ उठा कि बतार होता है कि मेहां पूं तो यहां पर उसके friend कहते हैं कि मतलब गुष्झे में कि क्या यह fight करना चाहता है तो कि हमें इसका ass तोड़ दिना चाहिए तो यहां पर जो उसके friend होते हैं तो tune को मारने के लिए जाते हैं तो टला जोता है उनको शान्त करता है और कहता है कि ये मेरा friend है जो filmें मेरे साथ काम करता है और वो उन लोगों को आगे चलने के लिए कि हाथ है और कहता है कि मैं उससे अभी बात करने जा रहा हूं तो यहां पर Tlaju die थे होता Tyn के पास बात करने जाता है और यह लोग पर बैभा बोलकर भेज होता है कि तुम घर भी जा सकते थे वापस और जाके स्क्रीन पर मतलब काम भी कर सकते थे तो यहाँ पर टलाय कहता है कि यह जगर ढूणने वाला जो काम है इसको प्रोडक्शन टीम को करने दो और यह जो है इसकी स्क्रीन राइटर्स का जॉब नहीं है तो यहाँ पे जो टुन होता है वो कहता है कि मैं यह नहीं कर सकता और कहता है कि अगर मैं इसमें नहीं होता तो जो है मैं वो राइटिंग के काम में भी एबल नहीं होता तो मैं इसे जो है अपने हिसाब से मतलब खुद से ढोना चाहता हूं और टलाय जो होता है तुन से कहता है कि क्या हम जगह ढोड़ने वाला काम किसी और दिन कर सकते हैं तो यहाँ पर टुन कहता है ठीक है हम कर सकते हैं और वो उससे पूशता है कि फिर वो मतलब जो है अपने घर कैसे जाएगा तो यहां पर टलाय कहता है कि मुझे लगता है कि साथ टैक्सी से या फिर क्या तुम मुझे मेरे घर तक मुझे लिफ्ट कर दोगे या मतब छोड़ दोगे तो यहां पर टुन कहता है ठीक है जैसे तुमारी मर्जी और उसे एक स्थान पर लेकर जाता है जो बहुत जाता सून चाहिए तो यहां पर टलाए को बहुत डल लग रहा होता है और कहता है कि मैं जो मतलब यह जो गली है बहुत ज़्यादा डुराओनी है और मुझे नहीं लगता कि हमें इस गली के मिदल में यह सब करना चाहिए और बोलता कि अगर यह गाड़ी फ्यूल से चलती है तो इसका म अपनी बाइक को रोकूंगा तो फाइनली यह लोग एक मतलब कोई काफे टाइप की जगह होती है उसकी गेट पर रुकते हैं तो यहां पर टलाए कहता है कि क्या यह सही टाइम है कि हम लोग कोई लोकेशन डूड़ें तो यहां पर टून कहता है कि मुझसे अभी कोई यहां पर टून कहता है कि मैंने यह डिसाइट कर रहा है कि जो मेन लीट करेक्टर है वो एक दूसरे से जुदा होने के बाद इसी जगह पर एक दिन दुबारा फिर से मिलेंगे तो यह चीज सुनकर जो टलाए होता है कि हां तुम सही बोले हो और यह बहुत ही जादा अच् यहां पर टलाए कहता है कि मुझे कैसे चीज पता होगी क्योंकि तुम वो अकेले इंसान हो जिसने पूरी की पूरे स्क्रिप्ट लिखी है यहां पर टून होता है कि तुम इस शौप में दुबारा से इंट्री करोगे और मैं यहां पर मतलब में लीट की रूप में यहां करेंगे तो यहां पर टून में खरन लाँ तो यहां पर टुन होता है पलिखेंट खरणे के कोशिज धोले हुए से मुलेंगे तो किस तरह कहीं होगा तो यहां पर टून मिन भी प्यार में पड़ जाएंगी तो यहां पे जो टुन होता है कि मुझे लगता है कि हाँ वो लोग प्यार में पढ़ जाएंगे और उसके बात बोलता है कि मुझे बहुत ज़्यदा भूंग लगी है चलो हम लोग खाना खाने चलते हैं तो यह लोग टेबल पर खाना खा रहे होते हैं पर टुन कहता है कि इस वो अवस ही तुमसे बहुत अदर ठक जाएगा तुम्हें इस तरह से डिजर्ट के लिए रोज रोज बाहर लाते हुई तो यहाँ पे टलाय कहता है कि मैं इसे खुद से भी खरी सकता हूँ और इसके लिए मुझे किसी लवर की जोरत नहीं है जो मुझे यहाँ रोज बाहर लेकर आए यहाँ पे टुन कहता है कि तुम कब किसी और को डेटिंग के बारे में मतलब सोचोगी तो यहाँ पे टलाय कहता है कि मेभी जब मैं एक कलरिस्ट बन जाओ किसी फिल्म में और एक बहुत बड़ा प्रिजेंटेशन दू किसी फिल्म फेस्टिवल में साइद उसके बारे में और बोलता कि क्या तुम कभी ऐसा नहीं लगा कि जो है हमारे पॉटकी को ढोड़ने की जो चाभी वो प्यार हो सकती है जो है टुन बोलता है तो यहाँ पे टलाय कहता है कि जो तुम सड़नली इन सब चीजों के बारे मुझसे क्यों पूछ रहे हो तो टलाय टुन कहता है कि क्योंकि तुम प्यार उस तरह की चीजों के बारे में कोई केर नहीं कर रहे हो त lle पूलता है कि तब क्या होगा जब हमें वापस जाने के लिए किसी से प्यार करने के जोड़ पढ़ जाएगी तो उस ताइम पर तुम क्या करोगे तो यहांपे टलाया कहता है कि मुझे नहीं पता कि मैं क्या करूँगा और वो कहता है कि यह इस चीज़ पर डिपेंट करेगा कि वो इनसान कौन है तो यहाँ पे टुन से कहता कि क्या होगा अगर वो इनसान मैं हूँ तो तो यहाँ पर जो टला होता कुछ नहीं बोलता और उसे पूछता है कि तुम इस सब चीज बारे में क्यों पूछ रहे हो, तो यहाँ पे टुन बोलता है कि, जो है, मैं बहुत सारे चीज़ों के बारे में सोच रहा हूं, जैसे कि घर जाने, अपने काम के बारे में, और हर एक चीज के बारे में जो प्यार से रिलेटेड है, बोलता है कि इसलिए मैं प्यार के बारे में जो है थोड़ा और अच्छे से जाना चाहता हूं और उससे कहता है कि यह कैसा रहेगा अगर हम दोनों एक दूसरे से प्यार करने लेगी तो तो यहां पर टलाई जोता कुछ नहीं बोलता ऐसा समझ सकते हो कि तुन नेक हिसाब से प्रपोस कर रहा होता है इसका नेक्ट पार देखना मत भूलिएगा और वीडियो पसंद दूसरे लाइक कर दीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिए